जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते ही हैं कि एक फिल्म में जितनी एहम भूमी का एक हीरो की होती है उतनी ही एहम भूमी का एक विलन की भी होती है और इन विलन की वजह से ही बॉलिवुड की कई फिल्में सूपर हिट भी साबित होती हैं तभी तो दर्शक हीरो के साथ साथ व इस लिस्ट की पहली कड़ी में अभिनेता मोहन जोशी का नाम शुमार है जिन्होंने अपनी फिल्म गुंडाराज, हम दोनों और लोहा जैसी कई सूपर हिट फिल्मों में शांदार तरीके से विलन का किरदार निभाया है और जम कर खूब तारीफे बटोरी है लेकिन अगर बात करें इनके रियल लाइफ चाइल्ड के बारे में तो आपको बता दें कि इनका एक बेटा है जिनका नाम रोहन जोशी है जो प्रोफेशन से एक कॉमेडियन है और आज अपनी फिल्ड में काफी जादा काम्याब हो चुके हैं वहीं बात करें इनकी पॉसनल लाइफ के बारे में तो आपको बता दें कि ये फिल्हाल सिंगल है और अपने करियर पर फोकुस कर रहे हैं चलिए बात करते हैं अभिनेता माक मोहन के बारे में जिन्होंने शोले फिल्म में सांबा का करदार निभाया था और अपने इस करदार से खूब प्रसिद्धी हासिल की थी लेकिन बात करें मैक मोहन के रियल लाइफ चाइल्ड के बारे में तो आपको बता दें कि इनकी दो बेटियां और एक बेटा है इनकी बड़ी बेटी मंजदी मखीДаनी प्रोफेशन से एक डिरेक्टर हैं जिन्होंने अब तक एक से बढ़कर एक कई सूपर हिट फिल्मों को डिरेक्ट किया है वहें इनके चोटे बेटे विकरांत मक्हिजानी पेशे से एक अक्टर है जिन्नोंने दा लास्ट मार्बल जैसी कई सुपर हिट फिल्मों में अभिने किया है आप बात करते हैं इनकी सबसे छोटी बेटी विनीता मक्ही जानी के बारे में तो ये पेशे से एक प्रोडक्शन डिजाइनर हैं और आज अपनी फील्ड में काफी ज़्यादा काम्याब हो चुकी है बॉलिवुड इंडोस्ट्री के फेमस विलेन आशीश विद्यार्थी को आज भला कौन नहीं जानता होगा जिन्होंने अपनी फिल्म बादल में मनताविर विलेन का किरदार बेहधी खूपसूर्ती से परते पर उतारा और अपने इस किरदार से खूप तारीफे भी बटोरी लेकिन अगर बात करें इनके रियल लाइफ चाइल्ड के बारे में तो इनका एक बेटा है जिनका नाम आर्थविद्यार्थी है जो फिलहाल अपनी पढ़ाई पर फोकस कर रहे हैं और ये भी बड़े होकर अपने पापा की तरह ही फेमस स्टार बनना चाहते हैं अभिनेता डैनी डिन्जॉंग पा ने भी विलेन का किरदार बेहधी खूपसूर्ती से परदे पर उतारा है और अपने विलेन वाले अंदाज से लाखो लोगों से खूप पॉपलेरिटी हासिल की है लेकिन अगर बात करें इनके रियल लाइफ चाइल्ड के बारे में तो इनके दो बच्चे हैं जिनका नाम रिन्जिंग डिन्जॉंग पा और पेमा डिन्जॉंग पा है इनके बेटे रिन्जिंग पेशे से एक अक्टर हैं जो चल्धी बड़े परदे पर अभिरे करते हुए दिखाई देने वाले हैं और इनके बेटी पेमा एक इंजीनियर हैं और आज अपनी फील्ड में काफी ज़ादा काम्याब हो चुकी हैं बात करें अभिनेता डैनी डेन्जॉंग पा के बच्चों की पॉस्नल लाइफ के बारे में तो आपको बता दे कि इनके तोनों ही बच्चे सिंगल हैं और अपने करेर पर फोकस कर रहे हैं आज अमरी इश्पुरी मिस्टर इंडिया फिल्म में मुगैंबो खुश हुआ का डायलोग बोलने वाले अभिनेता अमरी इश्पुरी भी उन्हीं अभिनेताओं में से एक हैं जिन्होंने विलन का किरदार बेहत खूब सूर्ती से परदे पर उतारा है और खूब तारीफे भी बटोरी हैं लेकिन अगर बात करें इनके रियल लाइफ चाइल्ड के बारे में तो आपको बता दें कि इनका एक बेटा और एक बेटी है जिनका नाम राजीव और नमरता है इनके बेटे राजीव प्रोफेशन से एक फिल्म प्रोडूसर है जिन्होंने ये साली आशकी जैसी कई सूप इस लिस्ट की आखरी कड़ी में अभिनेता रजा मुराद का नाम शुमार है जो नमक हराम और जोधा अगबर जैसी कई सूपर हिट फिल्मों में विलन का करदार काफी अच्छे से निभाते हुए नजर आए थे लेकिन अगर बात करें इनके रियल लाइफ चाइल्ड के ब बिजनसमेन है जो आज अपनी फिल्ड में काम्याबी की उचाईयों को छूते हुए नजर आ रहे हैं वही बात करें इनकी पॉस्टनल लाइफ के बारे में तो बता दें के इनके दोरों ही बच्चे शादी शुदा हैं और अपनी फैमिली के साथ खुशाल जिंदगी बिता रहे हैं तो दोस्तों आपको इन चुनिंदा विलेंस में से किस विलें का किरदार जादा पसंद आया था आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवूड इंडॉस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही मज़ेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें